देखो वाइंडिंग की एकदम स्मूथ चल लई है मसीन आप देख सकते हो सही से यह देखिए और वाइंडिंग की क्वायल एल्मुनियम में पंखा भर के दिखाऊंगा कहीं भी वायर नहीं टूटता है मतलब एल्मुनियम भी इस मसीन से 113 मोडल से एकदम पानी जैसाब भर करेंगे ल्मुनियम करेंगे दोस्तों기를 convention करेंगे दोस्तों आपई देख सकते हो और हमारे बाए घरेंगे आप dersel ein के आरायों किरीं एक एक और समझे कह लोगा है मैंति यह चार की ही धी कीह की यह दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना इस तरीके से इस तरीके से आपको इस टेटर को फसा लेना है इसके अंदर इसे पीछे पुस करना है और इस तरीके देखिए जैसे मैंने फसाया है इस तरीके से इस टेटर को फसा लेना है और सेट कर लेना है उने वाली एकदम स्टाइब कर दिया है कि अगया कि सामने की तरफ रहें और अपको यहां पर इस नट को लूज करता हूं यह दोस्तों यहां से आपको सेटिंग ने इस तरीके से यहां पर देख लेना जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं कितने पर आपके डाइब सेट होगे एक दम बढ़िया वाइंडिंग होगी देखिए हमने डाई सेट कर दिया है जितना यह देखो इस तरीके से यहां पर जो गेप है यहां पर इस्ट्रा नहीं होना चीज यहां पर मेरी उंगली है एकदम सही से डाई को सेट करना जैसे मैं आपको दिखाने की कोसिस कर रहा हूं यहां पर आपको फस्ट्रा नीची है इस सिस्टेम अपर हो ऊपर वाली नीचे वाली यहां पर होगी तार एकदम वीच वी सेंटर में आ जाए हमने डाई को सेट कर दिया है आई यह रिवाइंडिंग करके दिखाते हैं आपको सेट करना हम स्टार्टिंग में 320 डालेंगे 35 न किसасти थिर यहां से नेखिए यहां से दार लेना यहां से तार लेना किटी बढ़िया whilst की बाइन कीयों करें कोपर कीट और मसंट से हो जाती ज्यादा रोपके साथ जाना कैसी होती है जाहिए चला सकते हो चाहि은 तो इस वाले बट section और आपको फिनीसिंग और क्वालिटी दिखाता हूं यह देखिए इस वाले हाथ से हक्ते को पीछे करना है और यहां से वायर को इस तरीकी से पकड़ लेना है अब आपको क्या करना है पर यहां पर आपको प्रेस करेंगे यहां से बटन है अब देखो वायंडिंग की एकदम इसमूद चल लएए मसीन आप देख सकते हो सईसे यह देखिए और वायंडिंग की कॉयल एल्मुनियम में पंका भरके दिखाऊंगा कहीं भी वायर नहीं टूटता है मतलब एल्मुनियम भी इस मसीन से वन वन थरी मोडल से एकदम पानी जैसा आप भर सकते हो दोस्तों दोस्तों फटा फटी पूरा इस टेटर भरके आपको दिखा नहीं बस पंक्य को भरते रहो फट आफट यह देखो दोस्तों भर रहा है ना एकदम सही तरीके से यही चीज आपको दिखाना चाहता हूं मैं कि कितनी बढ़िया तरीके से यह पंक्य को रिवाइंडिंग होता है इस से अब देखिए दोस्तों क्या काम करेंगे हमारी तीन क्या करना है बस सिंपली फॉर्वड के बटन पर दबा देना है और यह दो हमारी मसीन फॉर्वड चल गई है एल्मुनियम की वाइंडिंग करके दिखा रहा हूं बढ़िया तरीके से स्टार्ट हम 35 वायर से वाइंडिंग कर रहें इस टैम पर दोस्तों और हमने डाली तीन कर सकते देखिए कि देखिए कि भड़िया थरीके से स्टार्व कि तो मैंना इस वाली तॉब रहें इसकी तो बड़िया तरीके से एल्मुनियम में अगर मेरे तो मेरे भाई यह वाली खरीदना बहुत ही गजब काम करती है थोड़े दिन पहले हमने खरीदा था उसे लेकिन बाद में बेस दिया नहीं समझ में आता है दोस्तों पंखा सही से वाइंड नहीं करता है कॉपर कॉपर भी नहीं सही से वाइंड होता है अलमुनियम तो भूल अच्छी क्वालिटी की टेक्नोलोजी वाली मसीन लेना चाहते हो तो बेशक आप इस मसीन के साथ जा सकते हो जिसका मॉडल नमबर है वन वन थिरी मोडल है किसान इंजीनिंग कंपनी की तरफ से आती है यह देखो एक वन टू टू त्री फॉर फार्प सिस्टने डल गई है पर आपको दिखा दूगा ता कि आपको एक अंदाजा मिल जाए कि उसकी फिनिसिंग कैसी होती है दोस्तों इस तरीके से देखिए एक चीज आपको समझाओ मैं यहां से देखना यह वाला वायर जो आप मेरे अंगुठे पर देख रहो यह लाश्ट में वायर ऐसे हो जाता सब कुछ हो जाए दोस्तों यह देखिए अमने से चलाएंगे फॉरवर्ड यह देखना अमेसे फॉर्वर्ड चला देता हूं यह देखिए चल लेए ना एकदम दंदार मसीन यह कॉलीटी देखिए ऐकदम फर्स क्लास तरीके अपको पास से दिखाता हूं ताकि एकदम सही किसा नौलेज मिले यह देखो आपका सामने लाइफ वीडियो बना रहा हूं कभी आप सब्सक्राइब भाई ने जुगार से दिखा दिया जो सच्चा ही यह भाई वही बता रहा हूं देखिए दोस्तों डिटेल में आपको मैं समझा रहा हूं सारी चीजे इसके अंदर शीक्स ट्राय शीटम है तो ज्यादा इसमें सेटिंच करने की डाई बहुत ज्यादा देर दक सेट करने की लाप तो है नहीं डाई लगा वाइन निक सुरुकर है आपको आपको एक दो इस से चेंज करा इस तरीके से सिंपल एक दम देखो आपको वायर वगैरा सही से से रखना दुबारा से मैं भरके इससे दिखा रहा हूं आपको अब हम अगर दुकान वालों के लिए पंखा वाइंड करते हैं 150 रुपए लेते हैं पुराना पंखा भर के मलब दे देते हुने नूनका अलमुनियम से काफी पैसा कमा सकते हो काफी मोटी कमाई कर सकते हो हजारों रुपए डिन के कमा सकते हो अगर आपके पार काम आता है और वाइंड करते हो तो कौपर में कि जादा बचत नहीं होती लेकिन इलमुनियम में आपकी इच्छी खासी भचत हो जाती है यह दूसरी तरह आपको से शुरू करा था तो लाश्ट में नॉर्मल सी बाते फॉरवर्ड चलाना पड़ेगा में तो फॉरवर्ड चला कि इस ट्रकों निकालते हैं उसके बाद में आपको फिनीशिंग दिखाते हैं कितनी गजब की फिनीशिंग है लाश्ट को यह वह भी भरी देता हूं उसके पहले पहले आपको पंकर तैयार हो जाएगा अगर आप एक्सपर्ट बंदो यह देखिए अन्ना आप यहां से दुबारा से सुरू कर देते हैं फॉर्वर्ड चला दिया हमने मसीन को लाश्ट क्वाइल्टी और यह भर गई हमारी इस तरीके से आपको करना है यह बढ़िय क्वालिटी देखो वाइंडिंग की एकड़ में बढ़िया क्वालिटी की वाइंडिंग हुई है दोस्तों इस मसीन से आपको भरके दिखा दिया अगर यह वाली मसीन आपको खरीदी नहीं है आप खरीदना चाहते हो तो आपको बताओ मैं किसान इंजिनिंग का 113 मॉड़ कंपणी ने एक दब न्यू लॉंच कर आए डबल सरीया के साथ में आता है यह वाला मॉडल और वाइंडिंग तो एक नंबर की गदर क्वालिटी की वाइंडिंग होती है यह मसीन खरीदना चाहते हो डिस्पले पर नंबर आ रहा है इस नंबर पर कॉल करके आप इस मसीन का झाला मॉडल पर वाल रहा है इस नंबर पर लो करके वाला की वाला रहा है यह मसीन रहा है यह बड़ है यहा इस नंबर रहा है यह झाएंग है यह झाला